इरान और इस्राइल मिडिल इस्ट की ये दो मुल्क युद्ध लड़ने के लिए आतुर हैं दोनों के बीच वार और पलटवार का दौर चल रहा है। के लिए उमान का धनवात दिया। उन्होंने मुस्लिम देशों के बीच अधिक एकता का भी आगरह किया। उन्होंने कहा कि अगर मुस्लिम देश एक जुट होकर काम करें तो इस्राइल इतनी आसानी से उलंगन करने की हमत नहीं करेगा और ना ही अमारिका और पश्चिमी दे के अनुरूप है। उन्होंने आगे इस बात पर जोर दिया कि गाजा और लेबनान में उत्पिड़ित लोगों के अधिकारों का समर्धन करना एक प्रमुक प्रात्मिकता है। दरसल एक अक्टूबर को इरान ने इसराइल पर फलडबार करते हुए उस पर करीब 200 कोई वहीं सिरिया के हमले में हिजबुला चीफ नसरल्ला के दामाद की मौत हो गई। इसके बात से दोनों देशों के बीच तनाव चरम पर है। वहीं हिजबुला और इरान से संगर्ष के बीच अब अरब देशों ने इसराइल को बड़ा जटका दिया है। इरान को ये भ 17 अपरैल में अरान के हमले के समय अरब देशों ने इसराइल को चुका है लेकिं अगर इसराइल ने उटसावे वाली कारवाई की तो फिर से निशाना बनाया जाएगा। मैं इसराइल ने इरामी हमले का जोड़ दार जवाब देने का वाधा किया। अमारिका मीडिया में इरान के अंदर तेल उत्पादन सुविधाओं को निशाना बना सकता है